नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्शोतम और अबाउड कोल स्टोरेज इन हिंदी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स के नाम बताऊंगा नाम के साथ साथ इसके पार्ट्स नमबर और इसके इमजेस भी मैं आपको दिखाऊंगा तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें शुरू कहने से पहले इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब भी कर लें तो चली दोस्तों जानते हैं 12 कंप्रेसर पार्ट्स विद पार्ट्स नमबर के बारे में ये सभी पार्ट्स केसी सीरीज कंप्रेसर से रिलेटेड है नमबर वन ड्राइविंग गियर driving gear compressor के oil pump में लगता है और ये crank sharp से जुड़ा होता है जो कि ये दूसरे gear को drive करता है driving gear का parts नमबर कुछ इस प्रकार है 082.07.360.50 नमबर टू driving gear ये gear भी oil pump में लगा होता है driving gear इस gear को घुमाता है ये दोनों gear oil pump का महत्पून parts होते है driving gear का parts नमबर कुछ इस प्रकार है 082.07.370.50 नमबर थी bearing bush ये parts भी compressor के oil pump में लगते हैं ये दो बूसेज होते हैं और इन दोनों बूसेज में दोनों gear लगते हैं इनका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 082.07.330.50 नमबर फोर piston assembly जो की compressor के liner में लगता है और इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 082.03.000.50 ये parts एक cylinder में एक लगता है नमबर फाइफ, suction stroke limiter suction stroke limiter ये compressor head में लगता है और ये compressor head के important parts होता है इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 336.12.002.51 नमबर 6, trust ring trust ring compressor के crankshaft में लगता है जो की compressor के crankshaft को horizontally play को कम करता है इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 336.03.005.50 नमबर 7, delivery valve assembly delivery valve assembly या delivery discharge valve एक non-return valve होता है जो की compressor head में लगता है ये parts gas को cylinder में वापस आने से रोकता है इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 336.12.003.50 नमबर 8, unloader piston assembly जो की ये VLD piston होता है ये piston assembly VLD housing में लगता है इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 336.05.007.50 नमबर 9, cylinder liner cylinder liner जिसमें compressor का piston move करता है इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 336.04.001.51 ये parts जितने piston का compressor होगा उतना cylinder liner लगता है नमबर 10, teflon ring ये unloader VLD piston में लगता है जो की ये teflon का एक गोल छला होता है इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 336.05.006.50 ये parts अगर 4 cylinder का compressor है तो 4 लाएगा नमबर 11, housing for VLD piston ये parts unloader VLD का उपर का cover होता है जो की इसे housing बोलते है इसका parts नमबर कुछ इस प्रकार है 082.10.090.51 नमबर 12, shaft seal complete ये shaft seal complete होता है उसमें inner outer o ring लगा होता है और दोनों seal एक साथ आते हैं इसका parts नमबर कुछ इस परकार है 082.08.000.50 ये parts एक compressor में एक लगता है तो दोस्तों ये था case series compressor के कुछ important parts with parts number with parts images के बारे में तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को like और share करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर लें तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार